नमस्कार विद्यार्थीगण, आज हम संज्ञा के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले जानते हैं इसकी परिभाषा कि संज्ञा किससे कहते हैं। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, दशा या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के कितने भेद होते हैं, आइए हम इसके भेद की जानकारी प्राप्त करते हैं। तो संज्ञा के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, लेकिन दो अन्य भेद भी माने गए हैं। मुख्य रूप से इसके कितने भेद होते हैं? तीन। कौन कौन से? व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। और दो अन्य भेद कौन से होते हैं? द्रव्यवाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। ये दो इसके अन्य भेद माने गए हैं। आइए इनकी हम विस्तृत जानकारी प्राप्त करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा की ओर कि व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु और स्थान का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे किसी व्यक्ति का बोध, जैसे यहाँ पर किसी व्यक्ति का नाम आ सकता है, जैसे यहाँ पर रमेश का नाम आया है, यहाँ पर सीता का नाम आया है, तो किसी व्यक्ति का नाम आ सकता है। किसी देश का नाम आ सकता है, जैसे यहाँ पर भारत का नाम आया है, भारत, अमेरिका, इटली, जापान, किसी भी देश का नाम आता है तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा में हो जाता है। किसी स्थान का नाम आता है, जैसे दिल्ली हो गया, बम्बई हो गया, तो ये स्थान के नाम भी इसमें आ सकते हैं। किसी दिशा का नाम हो गया, जैसे पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, यहाँ पर दक्षिण दिशा का नाम लिखा हुआ है, तो ये सारी दिशाओं के नाम आते हैं। इसके अलावा जो सागर और महासागरों के नाम हैं, जैसे प्रशांत महासागर है, हिंद महासागर है, तो इनके नाम भी किसमें आएंगे? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। इसके अलावा जो नदियों के और पर्वतों के नाम होते हैं, जैसे गंगा नदी हो गया, यमुना, कावेरी, तो वो सारे व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। पर्वतों के नाम हो, हो गए, जैसे हिमालय पर्वत, विंध्याचल पर्वत, तो पर्वतों के नाम भी किस में आते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। दूसरा आता है अपना जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा में क्या होता है? एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का बोध होता है। जातिवाचक संज्ञा में क्या होता है? एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का होता है, बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि इसमें एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का बोध हो रहा है, जैसे मनुष्य, मनुष्य में क्या आ गया? पुरुष भी आ गए, महिला भी आ गई, किसी एक का व्यक्ति का विशेष का नाम नहीं लिया, सभी आ गए। ऐसे ही पेड़, पेड़ में सभी पेड़ शामिल हो गए। घोड़ा, घोड़े में सभी घोड़े शामिल हो गए। लड़का, लड़का में सभी लड़के शामिल हो गए। कार, तो यहाँ पर कहने का मतलब किसी एक विशेष का नाम नहीं आया, किसका आया है? एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का बोध हुआ है, किसी विशेष का नाम नहीं आया। यदि इसमें विशेष का नाम आता है वो किसमें आ जाता है? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। और एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का बोध होता है वो किसमें आता है? जातिवाचक संज्ञा में। तो मनुष्य में सभी मनुष्य शामिल हो गए, पेड़ में सभी पेड़ शामिल हो गए, घोड़े में सभी घोड़े, लड़के में सभी लड़के और कार में सभी कारें शामिल हुई हैं। इसलिए यहाँ पर किसी विशेष का बोध न होकर के जहाँ पर एक ही जाति के संपूर्ण पदार्थों का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब जानते हैं भाववाचक संज्ञा के बारे में कि भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं।
किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, दशा और भाव का बोध होता है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि हरियाली, उत्साह है, मिठास, बचपन, मित्रता, ये सारे इसके भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, इसके बाद में अपना आता है कौन सा? द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत क्या होता है? जैसे अपने जो द्रव पदार्थ होते हैं तो उस द्रव का बोध होता है, वहां पर द्रव्यवाचक संज्ञा होती है। जैसे पानी, चीनी, चावल, दूध, सोना, यानी जो द्रव पदार्थ होते हैं और जो धातु होती हैं उनका, जैसे सोना किसमें आता है? धातु में आता है। जो द्रव पदार्थ होते हैं और जो धातुएं होती हैं वो किसके अंतर्गत आएंगी? द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आती हैं। तो जिस संज्ञा में द्रव्य या किसी पदार्थ का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। इसके बाद में आता है समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? किस जिस संज्ञा में किसी समूह का बोध होता है उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कक्षा, कक्षा में केवल एक विद्यार्थी से कक्षा नहीं बनती, बहुत सारे विद्यार्थी होते हैं तो वो क्या बनती है? कक्षा बनती है। ऐसे ही भीड़, भीड़ किसी एक व्यक्ति से नहीं बनती, बहुत सारे व्यक्ति इकट्ठा होते हैं तब वो क्या बनती है? भीड़ बनती है। ऐसे ही गुच्छा, कि किसी मोतियों का जो गुच्छा होता है तो एक मोती से गुच्छा नहीं बनता, बहुत सारे मोती होते हैं तब उससे क्या बनते हैं? गुच्छे बनते हैं। ऐसे ही सेना, सेना में भी बहुत सारे सैनिक होते हैं तब वो सेना बनती है। और ऐसे ही झुंड। तो कहने का मतलब क्या है कि जिस संज्ञा में समूह का बोध होता है उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। आज के वीडियो में आपने संज्ञा के बारे में पढ़ा। आज के लिए इतना ही पढ़ते हैं, एक फिर एक बार फिर एक वीडियो लेकर आएंगे। धन्यवाद।